आज का वीडियो थोड़ा अलग है। मैं बहुत कुछ देखा लास्ट वन वीक में। industry में बहुत कुछ चल रहा है, इनफैक्ट वर्ल्ड वाइड बहुत कुछ चल रहा है, इंडिया में बहुत कुछ चल रहा है। कुछ लोगों पे मैं लिटरली मतलब पिस्ड ऑफ हूँ, लाइक क्या चल रहा है, क्या कर रहे हो आप लोग। और कुछ लोग हैं जो लिटरली मैं उनको सल्यूट करना चाहता हूँ जो कुछ चीज़ों को फैला रहा है। So talking about writer strike, जो इम्पैक्ट फैल रहा है लाइक हमारे industry में हो रहा है, उस पर आने वाले फ्यूचर का क्या हो सकता है। एआई पे मैंने बहुत बात किया है, आज और बात करेंगे। और obviously writer strike, writer strike, comment पे कमेंट, कमेंट पे कमेंट, भाई उस पर बात करो। मैं जानबूझ के नहीं बात कर रहा था, लेकिन लास्ट एक हफ्ते में जो हुआ उसके बाद लगा कि बात करना ज़रूरी है। सो यस, मेरा नाम है Rajat, आप देख रहे हैं Man Ki Bat Ap Se का एक और एपिसोड, जहाँ पे मैं खुल के आपसे करता हूँ बात, वो भी अनकट। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। बेसिकली लास्ट वीक एक न्यूज़ आया that strikes जो है, लाइक आपको पता होगा जो vfx industry से है, कुछ महीने पहले एक स्ट्राइक हुआ था जो सबसे बड़ा स्ट्राइक था हमारे vfx industry का, जो रिलेटेड था हमारे एआई पे। एआई का इस्तेमाल मत करो, एआई इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा था, उसके रिगार्डिंग राइटर्स ने कर दिया स्ट्राइक। जो स्ट्राइक चला एंड then वो स्ट्राइक ख़त्म हुआ, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आए एंड then shootings जो है वो रिज्यूम होना चालू हो गए एंड then भर भर के काम आने लगे। लोगों को एक चीज़ लगा कि काम हो रहा है लेकिन जॉब ओपनिंग क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यही चल तो रहा था, then year and आने लगा एंड उसी टाइम पे एक और बात आया कि क्रू मेंबर ने फिर से स्ट्राइक कर दिया है। तो पहले तो ये जो चीज़ है, एक तो थर्टी फर्स्ट जुलाई तक इनका ऐसा है कि जो आप लोगों ने हमको कहा था कि आ, ये ये चीज़ हम लोग आप लोग करोगे हमारे लिए, वो फुलफ़िल कर दो। तो जो कि अभी तक कुछ मैच नहीं हो रहा है उनके साथ, जो बात हुआ था वो मैच नहीं हो रहा है। मैंने जितना पढ़ा, जितना मैंने सुना, मेरे को लिटरली इन सब चीज़ों से बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, because मुझे पता है ये चीज़ मतलब जितना मैं घुसूँगा मेरा माइंडसेट उतना ख़राब होता रहेगा, तो मैं इससे थोड़ा दूर ही रहता हूँ, ठीक है। बट फिर भी मेरा काम है आपके पास इन्फॉर्मेशन पहुँचाना। तो हाँ, आ, उन लोगों ने कहा कि देखो भाई थर्टी फर्स्ट जुलाई तक अगर आप लोगों ने हमारा बात जो हुआ था वो अगर मैच नहीं किया तो हम एक और बड़ा स्ट्राइक लेके आएंगे जो इससे भी मैसिव होगा, ठीक है, और वो शायद हिस्ट्री में लिखा जाएगा, हालांकि ये भी हिस्ट्री में आ चुका है। सो, पहले तो ये स्ट्राइक, हाँ डेफिनेटली एक चीज़ है कि ये स्ट्राइक को मैं सपोर्ट इसीलिए करता हूँ because ये स्ट्राइक हमारे फ्यूचर के लिए है, आपके फ्यूचर के लिए है, जो पेरेंट्स देख रहे हो vfx industry में जो बच्चे आ रहे हैं उनके फ्यूचर के लिए। सो ये स्ट्राइक होना ज़रूरी है और डेफिनेटली होना भी चाहिए because AI का इस्तेमाल हम ना करें।
हम मैनुअली काम करें ताकि इकोनॉमी पे भी कोई इफ़ेक्ट ना हो और जो लोग जॉबलेस हो जाएंगे वो लोग जॉबलेस ना हो। और जॉबलेस के ऊपर भी बात करेंगे जो ले ऑफ्स हो रहा है, तो पहले इसके थोड़ा सा और बात कर लेते हैं। देखो भाई, सिंपल सी चीज़ है, जो भी नया चीज़ आता है अगर वो चीज़ एक्चुअल में सही नहीं होता है तो धरती में ये हर बार हुआ है कि उसमें प्रोटेक्शन होता है, लाइक प्रोटेस्ट होता है कि भाई लाइक आप ये मत करो, ठीक है। आपको अगर फील हो रहा है कि दिस इज़ रॉन्ग तो वो रॉन्ग है, ठीक है। अब एक आदमी रॉन्ग कहेगा तो वो रॉन्ग नहीं होगा, राइट। तो ए आई डेफिनेटली अच्छा जितना है उतना बुरा भी है। अगर आपको लग रहा है कि ए आई कंप्लीट रिप्लेस करेगा, दिस इज़ रॉन्ग. ये मैंने पहले बहुत बार किया है, बात किया इस पर। स्ट्राइक्स हो रहा है, स्ट्राइक शायद बाद में भी होगा, तब तक होगा जब तक ये हॉलीवुड वाले ये नहीं समझेंगे कि भाई पैसा बचा के कुछ ऐसा करने जाओगे जिस जिससे industry ही बर्बाद हो जाएगा, मूवी industry बर्बाद हो जाएगा। ऐसे मूवी बना के कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अवतार टाइप मूवीज़ जब हम देखते थे, हमको ऐसा था कि जेम्स कैमरन ने क्या काम किया है, उसका ब्रेकडाउन्स देखते थे। अब एआई शायद वो बना देगा, अभी फिक्स जो होगा एआई का वो शायद हो जाएगा, लेकिन अगेन घूम फिर के बात वही आ जाता है, देन बाकी लोगों का क्या होगा। इमेजिन करो, एक मेरा एक दोस्त ने एक बहुत अच्छा बात कहा था मुझे रिसेंटली कि एक जब फ्यूचर में सपोज़ एआई हायरिंग करेगा किसी का, तो हम जैसे अभी एचआर के साथ नेगोशिएट करते हैं ना, लाइक नहीं यार मुझे मतलब सॉरी मतलब मुझे फाइव थाउजेंड और इंक्रीमेंट चाहिए तभी मैं ज्वाइन कर सकता हूँ, I deserve this whatever. AI AI को वो फीलिंग्स नहीं है। एआई के इनपुट में ये है कि आ, दो साल का एक्सपीरियंस है, इसको पाँच लाख का पैकेज दो, दस साल का एक्सपीरियंस है, इसको बारह लाख का पैकेज दो। भले ही आप कितने भी डिस्कशंस क्यों ना कर लो, एआई से आप मतलब झगड़ नहीं सकते। सो, क्या आप एक मशीन से बात करोगे? नहीं ना। सो, ये एक अच्छा एग्जाम्पल था। अब एक और चीज़ है जिस पे मैं अभी आऊँगा कि जो कुछ लोग हैं ना, मैं शुरू में कहा वीडियो में, जिसके ऊपर मैं लिटरली पिस्ड ऑफ हूँ, मेरे कमेंट सेक्शन में देखता हूँ, लिटरली कमेंट करके बोलता है कि industry बेकार है, अब industry में कुछ रहा नहीं, ये हो गया वो हो गया। तो दैट टाइप ऑफ पीपल ये डिक्लेयर कर चुके हैं कि एआई ने रिप्लेस कर दिया है, जबकि अब अभी अगर आप थोड़ा सा पॉज लेके सोचोगे ना, अभी तक कुछ हुआ नहीं है, लिटरली कुछ नहीं हुआ है, ना रिप्लेस किया है, नथिंग। थोड़ा बहुत इम्पैक्ट हुआ है ग्राफिक डिज़ाइनर वाले एरिया पे, लाइक जो लोगो डिज़ाइनर थे उन पे इफेक्ट हुआ है, ठीक है। और शायद वो industry बंद हो जाए, बिकॉज एआई से आप बहुत फास्ट लोगो बना सकते हो और ख़ुद से बना सकते हो। लेकिन मेरा काम वीएफएक्स रिलेटेड है, मैं ग्राफिक डिज़ाइनर या फिर जो छोटे मोटे कंटेंट राइटर है, मैं उन पे नहीं आऊँगा, उस पर मेरा नॉलेज उतना नहीं है। मेरा जो नॉलेज है मैं वही शेयर कर रहा हूँ। सो, कुछ लोग हैं जो डिक्लेयर कर चुके हैं कि भाई industry बेकार है, industry में अभी कुछ रहा नहीं, it's dying whatever, replace कर दिया है एआई ने, जबकि सच में कुछ नहीं हुआ है और ना हो उसीलिए स्ट्राइक हो रहा है।
अब आप लोगों को लग सकता है कि ये आके दिलासा दे रहा है, झूठी दिलासा, ताकि बस ऐसे ही। बट देखो मेरा क्या फ़ायदा, कल को अगर कुछ हुआ मुझे भी वो इम्पैक्ट होगा, मेरे इंडस्ट्रीज़ में इम्पैक्ट होगा तो मुझे भी इम्पैक्ट होगा। तो मैं वो चीज़ आपके सामने डेफिनेटली शेयर करूँगा अगर वो इम्पैक्ट हुआ तो, ठीक है। अगर कल को मेरा ही बातें गलत प्रूव हुआ तो मैं आके वो भी कहूँगा कि देखो मैंने दो महीने पहले ये कहा था, that time I was wrong, अभी ये ये सीन है। लेकिन अभी जो मैं कह सकता हूँ, जो चीज़ मुझे पता है कि एक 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 हल्का सा तूफान आएगा, ठीक है, और अप्स एंड डाउन्स रहते हैं, ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें होते हैं ना जो अच्छे के लिए होता है, तो शायद उसके बाद कुछ अच्छा आने वाला है। तो मैं तो एटलीस्ट ये सोच के बैठा हुआ हूँ। और दूसरा चीज़ ये है कि जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं स्ट्राइक को, उसको लिए सैल्यूट कि ये चीज़ जितना ना हो उतना अच्छा है। मैंने रिसेंटली एक न्यूज़ में ये पढ़ा कि सिंगापुर गवर्नमेंट या पता नहीं कहाँ का एआई पे one billion one million dollars invest किया है उन लोगों ने, ठीक है। तो पता नहीं इन लोगों को क्या लगता है कि एआई से क्या होगा, बट वो वीएफएक्स पे नहीं है, ठीक है। फिर अभी एक और मुझे अच्छा चीज़ सुनाई दिया कि अभी हम लोग जो पढ़ते हैं, बच्चे को जो पढ़ाते हैं, जो अभी अभी पैदा हुआ जो बच्चा पढ़ते हैं, बीस साल बाद जब वो लाइफ फील्ड में आते हैं तब चीज़ें बदल जाता है। तो वो लोग एक चीज़ इंट्रोड्यूस किया है कि मिड मिड एज जब आप हो गए हो लाइक फोर्टी ईयर्स, तब आप लोगों को एक नया एडुकेशन आप फिर से पढ़ाई कर सकते हो उस टाइम पे जो चल रहा है दुनिया में, ताकि आप जो है नया दुनिया के साथ खुद को मतलब ढाल सको। इट्स जस्ट लाइक कि हमारे पापा लोगों को उतना टेक्नोलॉजी का नॉलेज नहीं है, लाइक मेरे पापा को नहीं है, बट अगर वो चीज़ उनको नॉलेज मिले, कहीं से ट्रेनिंग मिले, वो फिर से पढ़ाई किए करे इस पर, तो वो नया दुनिया के साथ कोप अप कर सकते हैं। So it's a good idea. So इसी से मैं एक चीज़ कहता हूँ, एआई आएगा और हमको एआई को यूज़ करना भी पड़ेगा, तो उसके लिए हमको खुद को भी अपग्रेड करना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि आप दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हो तो आने वाले टाइम को भी आपको मानना पड़ेगा। जैसे हम लोग जब industry में आए थे तब 40 साल के लोग जो लोग थे वो अभी नहीं industry में, अभी हम बूढ़े हो रहे हैं तो एक नया दुनिया आ रहा है, तो हम वो लोग हमको रिप्लेस ना कर दे, इसीलिए हमको भी अपग्रेडेड अपडेटेड रहना पड़ेगा। As simple as that. And next most importantly jobs, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहले तो ले ऑफ, बहुत सारे लोगों ने ये कमेंट किया है कि ले ऑफ हो रहा है भाई, मुझे निकाल दिया। अगर आप एक्सेल शीट निकाल के बैठोगे ना तो वही लोगों को निकाला गया है जिनका परफॉर्मेंस इशू था। अब आप बोलोगे तो फिर पहले हायर क्यों किया? बहुत सिंपल जवाब है उसका। जब कंपनी अच्छा चलता है ना, ठीक है, तो कंपनी नॉर्मल लोगों को भी अफोर्ड कर सकता है, लाइक दस पंद्रह हज़ार में दो चार जूनियर आर्टिस्ट को भी अफोर्ड कर सकता है, जिसका परफॉर्मेंस भी ख़राब हो रहा है उनको भी रखते हैं कि ठीक है निकालेंगे नहीं, सीख जाएगा। लेकिन जब इस टाइम में आता है ना, लाइक कंपनी अभी देखो शूटिंग्स कम हो रहे हैं, शॉर्ट्स कम आ रहे हैं, तो कंपनी थोड़ा डाउन चल रहा है, तो उस टाइम पे वही लोग उनके लिए बर्डन हो जाता है। तो अगेन घूम फिर के बात हो जाता है कि वो लोग अभी तक सेम परफॉर्मेंस पे है, उनका परफॉर्मेंस अपग्रेड ही नहीं हुआ, तो कंपनी आपको क्यों रखेगा। मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही कहता हूँ कि अगर आपको आने वाले टाइम पे आगे बढ़ना है तो आपका परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए। कोई भी कंपनी, अगर आप भी किसी को हायर करते हो तो आप परफॉर्मेंस देख के ना हायर करोगे, तो अगर उसका परफॉर्मेंस ही अच्छा नहीं हुआ तो आप उसको भी निकाल दोगे। तो जितने भी लोगों को निकाला है वो सबका परफॉर्मेंस बेकार है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप बेकार आर्टिस्ट हो, बट अगर आप खुद का परफॉर्मेंस देखोगे आपको ये चीज़ पता चलेगा। अब आप बोलोगे कि मेरा तो इतना सारा एक्सपीरियंस था फिर भी मुझे क्यों निकाला। कहीं तो आपने कुछ गलत किया है। एक्सपीरियंस से भी नहीं होता, दस साल का एक्सपीरियंस बंदे को भी निकाल रहा है, क्योंकि दस साल से उसने वही चीज़ किया है, उसने कुछ अपग्रेडेशन नहीं किया। कंपनी देखता है कि वो आप दस साल पहले जितना थे वो अभी भी उतना ही हो। सो, हर एक कोई अपना अपना पर्सपेक्टिव से देखता है। जैसे आपको निकाला जाएगा बुरा ही कहोगे, ठीक है, वो नॉर्मल है कि कंपनी ने मुझे निकाल दिया, बेकार कंपनी है, ठीक है। बट जैसे ओपनिंग चालू होगा डेफिनेटली आएगा, और ओपनिंग जल्दी ही आएगा। अभी ईयर एंड चल रहा है, जुलाई तक थोड़ा सा कुछ तो इशू होगा स्ट्राइक का, अगर सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया, मैं लिख के देता हूँ, ये वीडियो डेट रख लो, अगर सब सही से गया, स्ट्राइक अगर सही से सॉर्ट आउट हो गया, जो कि शायद हो जाएगा, बिकॉज वो लोग भी नहीं चाहेंगे कि फिर से जो प्रॉब्लम हुआ इकोनॉमी पे वो ना हो, क्योंकि अभी अभी जस्ट रिज्यूम हुआ ना सब कुछ। सो, जल्दी ये सॉर्ट आउट हो जाना चाहिए। अभी मैं नेट पे भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रहा है बिकॉज इस पर अभी कोई बात भी नहीं कर रहा है। सो येस, um, डरो मत। और जो लोग ये फैला रहे हैं ना कि industry बेकार हो गया, जॉब रिप्लेस हो गया, दैट इज़ कम्प्लीटली फेक. कुछ नहीं हुआ अभी तक, सब कुछ सॉर्ट आउट हुआ, अभी तक कुछ नहीं हुआ टिल नाउ. अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। और जिनका जॉब गया है वो लोग खुद को अपग्रेड करो, ताकि जब जॉब्स खुले आप वो अपग्रेड दिखा पाओ कि येस मैं I upgraded myself during this months, जब मेरा जॉब नहीं था, अब आप मुझे जॉब दो। तो जॉब जाना कुछ पॉजिटिव चीज़ों के लिए भी होता है। येस, ख़राब टाइम चल रहा है लेकिन वो जल्दी ठीक हो जाएगा। राइटर स्ट्राइक पे इतना ही इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे सकता हूँ। कुछ क्लॉज होते हैं, कुछ हमको पता है बट हम वो बात नहीं कर सकते, आप समझ जाओ, प्रोडक्शन वाला हूँ, नहीं कर सकता बात। दूसरा चीज़ ये है, एक सजेशन देता हूँ, जो जो लोग ये सोच रहे हो कि फालतू का है ये, अभी सीख के क्या ही फ़ायदा, कुछ होगा नहीं, कल को अगर ये सब सॉर्ट आउट हो गया, टाइम चला जाएगा और जल्दी जॉब ओपनिंग्स होगा, सबको जॉब मिलेगा, देन आप सीखना चालू करोगे। सो इट्स बेटर कि अभी से सीखना चालू कर दो, ताकि कल को जब ओपनिंग हो आपको जॉब्स की टेंशन ना हो, जॉब आपको मिल जाए, ठीक है। तो सीखते रहो, प्रैक्टिस करते रहो, क्योंकि कल को क्या होगा किसी को नहीं पता। अगर कुछ हुआ तो उसका भी एक वे आउट आएगा, ठीक है ना। हमारा गवर्नमेंट लाइक ऐसा नहीं कि इतने सारे लोग जॉबलेस हो जाएंगे, तो उनको भी पता है इकोनॉमी पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा।
सो यस, पॉजिटिव थिंक रखो और कुछ हुआ नहीं है। अगेन मैं ये वीडियो थोड़ा ठंडे दिमाग से बना रहा हूँ, जबकि दिमाग बहुत गर्म है उन लोगों पे, बट स्टिल भरोसा रखो, कुछ नहीं होगा। बाकी मैं अपडेट देता रहूँगा और hope for the best. I hope कि कुछ बुरा ना हो, because I don't know, but let's see, जो होगा देखा जाएगा। Thank you for watching this video. और आने वाले वीक्स में भी कुछ और टॉपिक्स पे बात करेंगे, क्योंकि अभी सब सीरियस है तो सीरियस टॉपिक पे ही बात करेंगे। And by the way, Nuke का कोर्स अगर आपको ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको डिटेल्स मिल जाएगा, कर सकते हो ज्वाइन अगर आपको सीखना है तो। Bye bye, see you soon, take care.